हाय दोस्तों, नमस्कार। वीडियो यदि पसंद आए तो लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कर लें और वीडियो को अंत तक ज़रूर देखें। चलिए आज बात करते हैं syrup यूसीड और digene के बारे में। दोनों साइरप एंटा एसिड साइरप हैं। इनको कैसे लेना है और क्या सावधानी रखना है, इसके पूरी जानकारी के लिए वीडियो अंत तक ज़रूर देखें। बात करते हैं एंटा एसिड digene के बारे में। digene के बारे में बात कर लेते हैं अपन। digene मल्टी एक्शन काम करती है, जैसे क्विक रिलीफ फ्रॉम एसिडिटी, मतलब एसिडिटी में आपको तुरंत आराम देती है। गैस, हार्ट बर्न, और गैस के साथ जब हार्ट बर्न होता है, हार्ट बर्न मतलब होता है दोस्तों जब अपने गर्दन के नीचे और आहार नली में जहाँ पे अपन बटन लगाते हैं और दोनों छाती की हड्डियाँ मिलती हैं और जहाँ लास्ट में हड्डियाँ बीचों बीच ख़त्म होती नाभि के जस्ट ऊपर, ये वाले एरिया में यदि जलन हो तो उसे हार्ट बर्न बोलेंगे। दोस्तों हार्ट बर्न से मतलब गैस की वजह से होना, और एंजाइना पेन और हार्ट पेन अलग होता है दोस्तों, उसमें ये सायरप उतना काम नहीं करेगी। इसलिए कभी भी आप सायरप लें तो वीडियो को देखकर मत लें, अब हमेशा डॉक्टर की सलाह से या तो फार्मासिस्ट की सलाह से ही सायरप टैबलेट लें दोस्तों। अब बात करते हैं इसका bloated stomach and uneasiness. Bloated stomach मतलब होता है अपना पेट फूला हुआ पेट रहता है, उसमें आराम करती है खाना खाने की वजह से, एसिडिटी की वजह से, और अनइजीनेस, और जब भी अपने को एसिडिटी की वजह से अनइजीनेस मतलब अच्छा नहीं लग रहा है तो भी ये सायरप उपयोग में आप ले सकते हैं। लेकिन डॉक्टर की सलाह पे दोस्तों मैं बार बार रिपीट करूंगा कि यदि आप ले रहे हैं तो कोई भी यूट्यूब, मेरा क्या किसी का भी यूट्यूब देखें तो ये सिर्फ जानकारी के लिए है, और आपको लेना है तो आपको डॉक्टर की सलाह से ही सायरप को पीना चाहिए, उपयोग में लाना चाहिए। अब इसके कंटेंट की बात कर लेते हैं और इसके एडवाइस के बारे में बात कर लेते हैं। Each 100 ml 2 teaspoon approx contain, मतलब जो 10 ml है इसका कंटेन, उसमें क्या क्या मिला रहता है। देखिए मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड 185 mg है। उसके बाद सिमेथिकोन IP है, IP मतलब होता है दोस्तों इंडियन फार्मा, 50 mg। उसके बाद सोडियम कार्बोक्सी मिथाइल सेल्यूलोज, दोस्तों इसका काम सोडियम कार्बोक्सी मिथाइल सेलुलोज का काम होता है, या सायरप को थिकनेस गाढ़ा करने का काम करता है और गाढ़ा की क्वांटिटी बढ़ाने का काम करता है। इसका दवाइयों से कोई एक्शन रिएक्शन में इसका कोई रोल नहीं होता है, सिर्फ दवाई को गाढ़ा करने के और उसको फुलाने के काम में आता है दोस्तों सोडियम carboxy methyl cellulose. ये कितना में मिला है इसमें 100 mg। उसके बाद है ड्राइड एल्युमिनियम हाइड्रोक्साइड जेल। दोस्तों ये भी ड्राइड एल्युमिनियम और मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड दोनों एंटा एसिड के रूप में, एसिडिटी के रूप में उपयोग में आने वाले दोनों कंटेन हैं। यदि आप इनको अलग अलग उपयोग करेंगे तो ये दूसरे भी एक्शन करते हैं दोस्तों, इसलिए बोलते हैं कि दवाई हमेशा डॉक्टर की सलाह से लें। अब इसकी कलर देख रहे हैं आपके सामने क्या लिखा है, कलर कार्मोइसिन। कार्मोइसिन दोस्तों दवाई मिलाने का कलर या फ्लेवर्ड है जो खाने में, फूड में मिलाया जाने वाला कंटेन है। Storage at a temperature not exceed 30 Celsius, मतलब आपको इसको स्टोर करके रखना है। यदि घर पे लाते हैं तो कैसे स्टोर करके रखना है, 30 सेल्सियस से बिलो टेम्परेचर हो, ज़्यादा धूप नहीं हो, खिड़की दरवाजे में नहीं रखें। कभी भी लेकर आएँ तो जहाँ पे ज़्यादा लाइट हो या तो कोई आग का लाइट उजाला हो, आग का टेम्परेचर हो, या तो सूर्य की लाइट हो, खिड़की दरवाजे में आ रही हो, विंडो में आ रही है, तो उससे दूर रखें। और इसको उपयोग करने से पहले shake the bottle before use, हमेशा हिलाना चाहिए, पीने से पहले आपको हिला के पीना चाहिए। अब नेक्स्ट क्या बता रहा है, keep all medicine out of the reach of children, आपको बच्चों की पहुंच से दूर रखना है दोस्तों, हमेशा ध्यान रखिएगा। अब इसके डोजेज़ के बारे में बता रहा है, चलिए आपको दिखा देता हूँ थोड़ा। देखिए एडल्ट डोज में 2 teaspoon 10 ml after meal and at bed time और as a direct by the physician. Adult में बड़े लोग कब ले सकते हैं इसको, खाना खाने के बाद में, बेड टाइम, सोते समय। अब इसके बैच नंबर की बात करते हैं तो दोस्तों बैच नंबर भी इसमें ऊपर दे रखा है और एक्सपायरी डेट चलिए दिखा देते हैं कहाँ दे रखते हैं। दोस्तों देखिए इसमें बैच नंबर ये ढक्कन के जस्ट नीचे गर्दन के पास दे रखा है। बैच नंबर, एक्सपायरी है नवंबर 2021। MRP की बात करें तो 115 रुपये। नेक्स्ट सायरप देख रहे हैं दोस्तों, ये है यूसिड सस्पेंशन, एक जेनरिक सायरप है जो यूरो केयर कंपनी ने बनाया है और इसका मिंट फ्लेवर है दोस्तों। अब इसके कंटेंट की बात करें तो dried aluminium hydroxide gel, magnesium hydroxide gel and activated dimethicone suspension.
दोस्तों एल्युमिनियम हाइड्रोक्साइड और मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड दोनों का कॉम्बिनेशन में जब देते हैं तभी साइरप हमें एंटासिड के रूप में उपयोग में आती है, वरना ये अलग कंटेंट में देंगे तो ये इससे दस्त भी लगते हैं या दूसरे साइड इफ़ेक्ट भी हो सकते हैं। अब इसमें एक और कंटेंट दे रखा एक्टिवेटेड डाईमेथिकोन सस्पेंशन। दोस्तों ये डाईमेथिकोन सस्पेंशन जो है ये अपने को जो गैस के बुलबुले होते हैं उनको कम करने में या तो बाहर निकालने के काम आता है। अब इसके बाद दोस्तों आपको म्यूकेन जेल की साइरप का भी कंटेंट दिखा देता हूँ। ये आपके सामने म्यूकेन जेल है जो बहुत सारे फ्लेवर में है, कंपोजिशन में है और ये कलर में है दोस्तों, जो अलग अलग कलर में दिख रही हैं। इनका फ्लेवर भी आपको दिख रहेगा। चलिए बात कर लेते हैं इसके कंटेंट के बारे में म्यूकेन जेल की। दोस्तों ये आपके सामने म्यूकेन जेल साइरप है जो कि एक एनेस्थेटिक एंटा एसिड साइरप होती है और यह साइरप दोस्तों बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होने पर उपयोग में लाई जाती है। और इसकी कंटेंट की बात करें तो देखिए आपके सामने कंटेंट है। इसमें कंटेंट मिलेगा oxytocin 10 mg plus magnesium hydroxide 98 mg and plus aluminium hydroxide 0.291 gram. धन्यवाद दोस्तों वीडियो को देखने के लिए। लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कर लें दोस्तों। धन्यवाद।